और सारंपुन के नकुन थाना च्छितर के अम बेहटा पीर में हुई फाइरिंग का पुलस ने खुलासा कर दिया और पुलस ने फाइरिंग के एक आरोपी को जो है गरफतार किया है और पुलस के मताबिक एक फरनीचर की दुकान पर फाइरिंग कर फरार हो गए और इस दोरान पुलिस ने आरोपे से तमंचा, एक जिंदाकार्दूस और दो खोके परामत की हैं इस गिरफतार हुआ है बिलाल, पुत्र यूनुस, यह मौला बड़ा कुवा, कजबा अमेठा का रहने वाला है, इनसे पूछता आच में पता चला कि फाइरिंग जो इन्होंने की है, वो इस बात पर की है कि इन्होंने सबसे पहले जो दुकानदार है उससे कोल्टरिंग और दुकानदा ने कोल्टरिंग देने से मना कर दिया, इस पर इन्होंने आवेश में आकर फाइरिंग की,